नमस्कार दोस्तों दोस्तों कैसे हो? दोस्तों आज आप इस वीडियो में सीखोगे कि चंदन हम कैसे उगाते हैं। तो दोस्तों चंदन जो होता है बहुत महंगा होता है, चंदन का पेड़ का आपने नाम सुना है। जब कोई हमारा पूजा पाठ या हवन हम करते हैं हिंदू धर्म में तो चंदन की जो महत्व है बहुत ज़्यादा। और चंदन का जो पेड़ है वो उसकी कीमत जो है कम से कम एक पेड़ की कीमत दस लाख रुपए होती है। दोस्तों तो मैं आज आपको बताना चाहता हूँ कि चंदन की सीड को कैसे उगाया जाता है। तो उसके लिए सबसे पहले जो प्रोसेस है, फर्स्ट स्टेप तो क्या करना है आपने दोस्तों, सबसे पहले गौमूत्र, गाय का मूत्र, जैसे ये मैंने इकट्ठा कर रखा है, मैंने आज ही निकाला था इससे गाय से, तो हमारी गाय ने तो मैंने इकट्ठा कर लिया। तो उसके बाद आपने क्या करना है, गौमूत्र लेना है और गौमूत्र में इसकी सीड को, ये है दोस्तों, ये है safed chandan. तो दोस्तों जो safed chandan होता है ये भी काफ़ी उपयोगी होता है, इसकी दवाइयाँ बनती हैं और इसका तेल बनता है। तो दोस्तों ये जो चंदन की सीड है, तो इस सीड को हमने क्या करना है, इस गौमूत्र के अंदर हमने तीन दिन डाल कर रखना है। उसके बाद हम इसको मेड़ के अंदर या क्यारी के अंदर इसको उगाएंगे। तो वहाँ पर ये कम से कम चंदन की जो सीड है वो पंद्रह बीस दिन में तैयार होती है। तो इसको हम क्या करेंगे, अब इसको डाल देते हैं इसमें। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ में चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि दोस्तों आपने काफ़ी वीडियो देखी हैं मगर उसमें बताते नहीं हैं सही से, तो वो क्लियर करते नहीं है क्या करना है। सबसे पहले पहला स्टेप इसका ये है, आपने इसकी सीड को गौमूत्र में तीन दिन के लिए डाल देना है। फिर हम इसकी सीड को, बरसात का मौसम है, बरसात का मौसम अच्छा होता है, कोई भी सीड जो है, अगर आपने पौधा लगाना है चंदन का, तो उसका लगाने का जो सीज़न है वो है नवंबर, दिसंबर और जनवरी। और अगर आपके आपने सीड उगानी, तो सीड उगाने का जो सबसे अच्छा मौसम होता है वो है बरसात, क्योंकि बरसात में जो बारिश होती है उससे ये जो चीज़ है बड़ी जल्दी पैदा होती है। तो आप देख सकते हैं कैसी सीड है। तो दोस्तों ऐसे अपने प्रोसेस करनी। इसके बाद क्या करना है, जहाँ पर आपने इसको उगाना है वहाँ पर अपने गोबर का, इसका गाय का गोबर डालना है और गाय का गौमूत्र भी डालना है उसमें, ये तभी पैदा होती है और जल्दी पैदा होता है। उसमें आपका नाइन्टी परसेंट बीज जो है तैयार हो जाता है। अब मैं आधी सीड डाल रहा हूँ इसमें और आधी मैं रख रहा हूँ। तो दोस्तों जब मैं इस बीज को वहाँ पर उगाऊंगा तो मैं आपको उस वीडियो को इसमें अंदर ऐड कर दूंगा, तो आपको उसके बारे में जानकारी मिल जाएगी। तो तब दोस्तों तब के लिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।